नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूप चाइनल दुनियादारी एक्सपर दोस्तो आजकल एक खबर मीडिया पर काफी चर्चे में है काफी वारे हो रही है कि नवादा के फुलवर्या डेम में जो चंदोली गाह में पढ़ता है वहां पर इस डेम से आप देख सकते हैं वो दूर छोटा सा मस्जीद दिख रहा है चले इसको हम नजदिक से चल कर देखते हैं तो ये रहा मस्जीद आप देख सकते हैं ये काफी पुराना ऐसे देखने से भी लगता है कि ये काफी पुराना मस्जीद है और इसमें इटो का इस्तमाल नहीं हुआ ना तो सिमेंट का इस्तमाल हुआ है ना कॉंक्रीट का इस्तमाल हुआ है इससे ही पता चल रहा है कि ये मस्जिद काफी पुराना है और जैसे ही खबर ये मीडिया पर वाइरल हुई वैसे ही सारे लोग जिनको जिनको भी पता चल रहा है और जो भी ये सब चीजे देखने के यह चुक हैं वो दोड़े चली आ रहे हैं देखने के लिए और देख देख कर इसको जा रहे हैं सभी लोग नज़्दिक तक नहीं आ पा रहे हैं क्योंकि ये पाने से घीरा हुआ है जो पाने में घुसकर और किच्चुडों में घुसकर आ सकता है वो आस्ता आता है चलिए हम इसके अंदर घुश के आप देखते हैं कि अंदर कैसा है यह देखिए यह अंदर है उपर गुंबज है यह चोटा ही मस्जिद है चोटी से गुंबज है लेकिन खुबसूरत है यह आप देख सकते हैं चारों तरफ इसकी दिवारों को ये गुंबज को ये काफे पुरानी लग रही है देखने से आप इनके इटों को इट तो है ने इसमें मतलब इसके जो भी इसमें जुड़ाई की गई है इसके देख सकते हैं इसके दिवारों को देख सकते हैं कि दिवारों को देखने से पता चल रहा है कि सच मुझ में ये काफी पुरानी है इसके आज पास रहने वाले लोग बोल रहे हैं कि ये तिस सालों से आज तक कभी दिखा नहीं था पानी के अंदर ही था आज ये पानी से बाहर होकर दिखा है जब डेम का पानी का इस्तर कम हुआ है तब ये दिखने लगा है और काफी दूर-दूर से लोग इसको देखने के लिए आ रहे हैं यहाँ पर फोटो खिचवा रहे हैं ये आज कल ख़बर ये मीडिया पर काफी वारल हो रही है काफी चर्चे में है और काफी लोग आशर चकी था हैं तीस साल से डुबा हुआ ये मस्जिद पानी के अंदर आज आचानक पानी से बाहर निकल गया तो दोस्तो इसी तरह के ख़बर देखने के लिए इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चानल दुनियादार एक्स को सब्सक्राइब जरूर कर देजएगा और वीडियो को लाइक भी कर देजएगा शेर भी जरूर किजएगा वीडियो को आई आप देख सकते हैं ये मज़ूम है ये जहां पर हम हाथ पर धोते हैं या यहां पर गिरी दिवारे हो सकती हैं तो दोस्तों वीडियो करसा लगा कमेंट में जरूर बतायेगा